नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से Todez News पर। दिल्ली विधानसभा चुनावों के आहट के बीच केजरीवाल ने भाजपा के खिलाफ खुले जंग के का ऐलान कर दिया है। जैसा कि हम जानते हैं कि दिल्ली की लड़ाई में आम आदमी पार्टी और भाजपा दोनों एक दूसरे के लिए कड़ी चुनौती हैं, इसलिए दोनों को जब भी मौका मिलता है वे एक दूसरे पर हमला करने से नहीं चूकते। वैसे इस बार केजरीवाल ने दिल्ली की कच्ची कॉलोनियों को लेकर भाजपा और केंद्र सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि 70 साल में किसी पार्टी को कच्ची कॉलोनियों में रहने वालों से कोई मतलब नहीं था, और जब Arvind Kejriwal ने 5 साल में काम कराकर इन कॉलोनियों को बदला तो उन्हें इन कॉलोनियों की याद आ गई। केजरीवाल ने आगे कहा कि मैंने कसम खाई थी कि कच्ची कॉलोनियों का उद्धार करेंगे। मैंने नियम कानून बदल खुद खड़े होकर रात दिन लगकर कच्ची कॉलोनियों में विकास कराया। कच्ची कॉलोनियों की रजिस्ट्री पर केंद्र सरकार की नीयत शुरू से ही खराब है। उन्होंने कहा कि हमने दिल्ली में सरकार बनने के तत्काल बाद 12 नवंबर 2015 को कच्ची कॉलोनियों को वैध करने का प्रस्ताव भेजा। फिर 4 साल लगातार रजिस्ट्री के लिए संघर्ष किया, दबाव बनाया, लेकिन केंद्र सरकार ने कच्ची कॉलोनियों की रजिस्ट्री का काम रोकने के लिए सभी तरह के प्रयास किए, पर हम फिर भी नहीं माने और केंद्र सरकार पर कच्ची कॉलोनियों की रजिस्ट्री के लिए नियम बनाने का लगातार दबाव बनाए रखा। केजरीवाल ने कहा कि केंद्र की भाजपा सरकार द्वारा पिछले 1-2 माह से सुन रहा हूं कि कॉलोनियों को पक्का कराएंगे, पर मैं पूछता हूं 5 साल में क्यों नहीं कराए? उन्होंने आगे कहा कि मैं 5 साल नाली सड़क बनवा रहा था, तब कहां थी केंद्र सरकार, और अब 2 माह से अचानक कच्ची कॉलोनी की याद क्यों आ गई? वहीं केजरीवाल ने कहा कि केंद्र भले ही बड़ी-बड़ी बातें कर रहा हो, लेकिन हाथ में रजिस्ट्री देने पर ही वो लोग चुप है, पर आप चिंता ना करना, रजिस्ट्री भी दिलवाऊंगा। केजरीवाल ने कहा कि अब कच्ची कॉलोनियों की रजिस्ट्री कराकर ही दम लूंगा, इसके लिए फिर उन्हें चाहे जो करना पड़े। इस तरह केजरीवाल कच्ची कॉलोनियों के सहारे राज्य में भाजपा का रास्ता रोकने को बिल्कुल तैयार नजर आ रहे हैं। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आप हमारे प्रोग्राम्स को टुडेज डॉट कॉम पर भी देख सकते हैं और आप हमें Todez TV पर ट्वीट भी कर सकते हैं। Thank you.